नमस्कार नियूजवल इंडिया के इस खास प्रोग्राम के आज के एडिशन में आपका स्वागत है। यही कारण है कि ठंड के मौसम में हमें उन चीजों की सेवन पर जादा ध्यान जेना चाहिए जो हमारे शरीर को अंद्रूनी गर्मी प्राप्त करने में मदद करती है। शहद कई पोशक तत्वों से भरपूर होता है जो आपको तीजी से उर्जा देने में मदद करता है। वहीं शहद हमारे इम्मिनूटी को भी बढ़ावा दे सकता है और हमारे शरीर को मजबूत बनाता है। शहद गले में खराश को दूर करता है। इसलिए सर्दियों में रोजाना एक चम्मच शहद का सेवन जरूर करना चाहिए। गी आपके शरीर को गर्म और तपमान को संतुलन करने में मदद करता है। ऐसलिए क्योंकि इसमें आवशक फैटी एसीड होते हैं। वहीं गी आपके शरीर को अंदर से गर्म रखता है। गुड में काफी मात्रा में क्यालरी पाई जाती है। शरीर में गर्मी को बढ़ाने के लिए भारत के कुछ हिस्तों में गुड का सेवन काफी जादा किया जाता है। वहीं शरीर को गर्म रखने के लिए गुड को रोज रात सोने से पहले गर्म दूत के साथ खाना चाहिए। दालचीनी सर्दियों के दौरान खाने पेनी के चीजों में दालचीनी मिलाने से शरीर का मेटाबॉलिजम बढ़ता है। जिसे सरीर में हीट पैदा होती है। यदि आपके स्किन ड्राई हो जाती है तो आप दालचीनी पाउडर को गुलाब जल के साथ मिलाकर स्किन पर लगा सकते हैं। दालचीनी का पानी पीने से खांसी का भी इलाज किया जा सकता है। केसर की सुगन और स्वाद एक स्ट्रेस बस्टर के रूप में काम करता है। एक कपदूद में चारपांट केसर के धागे उबाल कर पीने से सर्दी से निज़ात मिल जाता है। सर्सो एक तीखा मसाला है जो सर्दियों के दोरान आपके शरीर को गर्म रखने के लिए जाना जाता है। सफेद और भूरे रंग की सर्सो में एलल आईसो थियोसाइनेट नामक कमपाउंड पाया जाता है। जो आपके शरीर के तापमान को स्वाथ तरीके से बढ़ा सकता है। तिल का इस्तमाल चिक्की या अनिशर्दियों की मिठाई में काफी जाद किया जाता है। दिल के बीज आपके शरीर को गर्म रखने और सदियों के दौरान आपको गर्म महसूस कराने के लिए पेहद अच्छे माने जाते हैं अद्रक अद्रक को ना सिर्फ चाय का स्वाद बढ़ाने के लिए बलकि बीमारियों को ठीक करने के लिए भी दबाओं के रूप में इस्तमाल किया जाता है अद्रक शरीर पर थर्मोजैनिक प्रभाव छोड़ता है जिससे हमारा शरीर अंदर से गर्म होता है अंडे अंडों को प्रोटीन का सबसे बहतरीन स्रोथ माना जाता है रोजाना अंडे का सेवन करके प्रोटीन की धैनिक आवश्च्रक्ताओं की आसानी से पूर्टी की जा सकती है सर्दियों के दौरान शरीर को गर्म रखने के लिए नास्ते में अंडे को शामिल करना पहतर विकल्प माना जाता है कॉलिस्ट्रोल की मात्रा को कम करते हुए हिदरोग के खत्रे से बचने और आँखों के लिए भी अंडे का सेवन लाबदायक माना जाता है गर्म दूद वैसे तो दूद का सेवन रोज करना चाहिए हाला कि सर्दियों के मौसम में गर्म दूद पीना और भी फायदे मन माना जाता है दूद में बिटामिन B, 12 और बिटामिन A, प्रोटीन और कैलसियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है जो किसी व्यक्ति के स्वास्ते को बढ़ावा देने में सहायक है सर्दी के मौसम में गर्म दूद पीने से आप बीमार पढ़ने से बच सकते हैं साथ ही दूद का सेवन करना आपके हटियों और संपून शरीर के लिए अत्यन्त फायदे मन्द हो सकता है बाजरा बाजरा एक ऐसा अनाज है जिसकी रोटी सद्दियों के दिनों में खाने से शरी को गर्मे मिलती है इसलिए छोटे-छोटे बच्चों को बाजरे की रोटी जरूर खाना चाहिए इसमें कई स्वास्ते वर्दक गुन भी होते हैं बाजरा में शरीर के लिए आवशक तत्व जैसे मैगनीशियम, कैलसियम, मैगनीज, क्रिपोफेन, फाइवर, बिटामिन बी, एंटी ओक्सिडेंट आधी भरपूर मात्रा में पाई जाते हैं सर्दियों में ओमेगा थी फैटी एसिड सबसे अच्छा फूड होता है यह मुखे रूप से मच्छियों में पाई जाता है सर्दियों में मच्छियों का सेवन करें, इससे शरीर को गर्मे मिलती है, इसमें जिंक भरपूर मात्रा में होता है इसलिए यह शरीर का इम्मुनिटी पावर बढ़ाता है और बीमारियों को दूर रखता है बदाम कई गुनों से भरपूर होता है, इसका नियमित सेवन करने से अनेक बीमारियों से बचाओं में मददगार है, अक्सर माना जाता है कि बदाम खाने से यादास बढ़ती है, इसके सेवन से कपच की समस्या भी दोर होती है, जो सर्दियों में सबसे बड़ी दिक्कत होती है, बदाम में डाविटीज को नियंतरन करने का भी गुन होता है, इसमें विटामिन की भरपूर मात्रा होती है, सर्दियों के मौसम में गर्म कपड़े और हीटर भल ही आपको बाहर से गर्म रखने का काम कर रहे हो, लेकिन शरीर के अंदर से गर्म रखने के लिए खान पा इनकी चपेट में आने से बच सकते हैं, फिलहाल के लिए इस प्रोग्राम में इतना ही, इस मौसम में आप अपना और अपने परिवार का रखे ख्याल हम में लेंगे इस प्रोग्राम के अगली कड़ी में, नमस्कार